दोस्तों, हमारे जीवन में, हमारी ज़िंदगी में एजुकेशन एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। अगर आप एजुकेटेड हैं, सही से अगर आप एजुकेटेड हैं, आपने अच्छी एजुकेशन ली है, आपको नॉलेज बहुत है, तो आप कभी किसी से डरेंगे नहीं, कभी भी आपके दिल में जो कॉन्फिडेंस लो वाली जो बातें होती हैं वो कभी नहीं आएगी। अच्छी एजुकेशन लेना बहुत ज़रूरी है, अच्छे इंस्टीट्यूशंस में पढ़ना बहुत ज़रूरी है। बहुत कम हालांकि अच्छे इंस्टीट्यूट्स हैं हमारे इंडिया में देखा जाए, बट जितने भी हैं, आप अगर वहाँ से भी अच्छी एजुकेशन लेते हैं, अपने आप को कॉन्फिडेंट बनाते हैं, अच्छा एक्सपोजर लेते हैं, तो मेरा मानना है कि आप सही राह पर हैं। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं हिंदुस्तान में, मैंने कई बार आपको बताया है अपनी वीडियोस के माध्यम से। उन्हीं में से एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है DESH BHAGAT UNIVERSITY। हम ये नहीं बोलते यूनिवर्सिटी अच्छी है या ख़राब है, ये तो आप यूनिवर्सिटी जाके विजिट करें, जाकर देखें यूनिवर्सिटी में और जाकर मिलें स्टाफ से और जाकर देखें स्टूडेंट्स को कैसी एजुकेशन वहाँ से मिल रही है, उसी के बाद चयन करें। बट आज DESH BHAGAT UNIVERSITY के बारे में कुछ रिव्यू हम करेंगे, क्या क्या यूनिवर्सिटी के पास अप्रूवल्स हैं, क्या कोर्सेज हैं, यूनिवर्सिटी आप कैसे पहुंचेंगे और भी कुछ बातें ज़्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है University INDIA। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। कई सारी यूनिवर्सिटीज पर हमने रिव्यू दिया, कई सारी यूनिवर्सिटीज के बारे में हमने आपको बताया और हमेशा से कहते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी के बारे में आप जानना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में बताइए, ज़्यादा कमेंट्स होंगे किसी भी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी पे, हम उस पर वीडियो लेकर जरूर आएंगे। DESH BHAGAT UNIVERSITY भी उन सभी यूनिवर्सिटीज की तरह ही एक प्राइवेट यूनिवर्सिटीज है, जितनी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज चलती हैं इंडिया में। अगर आप यूनिवर्सिटी की साइट पर जाते हैं और नॉर्मली व्यू से आप देखते हैं तो क्या है यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर अपडेट। यूनिवर्सिटी बोलती है नैक एक्रीडिएटेड है, पर नैक का क्या ग्रेड मिली है वो अपडेट नहीं है, बट हाँ नैक एक्रीडिएटेड है, यूनिवर्सिटी ने अपडेट किया है अपनी वेबसाइट पर। State private university in Punjab to have both 12B and NAAC. दोस्तों पहले आप समझिए कि 12B क्या है। 12B जो आप यूजीसी एक्ट है, यूजीसी एक्ट 1956, उसमें 12B जो एक सेक्शन है उसके अनुसार की ये बात कर रहे हैं। यूनिवर्सिटी को यूजीसी का अप्रूवल है, नैक एक्रेडिटेड है, यूनिवर्सिटी 2012 से एडमिशंस ले रही है। यूजीसी पर जैसे ही आप जाते हैं, टोटल पंजाब में टोटल यूनिवर्सिटीज हैं 18। 18 यूनिवर्सिटीज में से ही एक नाम आता है DESH BHAGAT UNIVERSITY का, जो कि 8वें नंबर पर मेंशन है। 2012 से यूनिवर्सिटी एडमिशन ले रही है। दोस्तों इस यूनिवर्सिटी के पास, DESH BHAGAT UNIVERSITY के पास और क्या-क्या नए अप्रूवल्स आए या कौन-कौन से नए कोर्सेज लॉन्च हुए या कौन से कोर्सेज को हटा दिया गया, ये सब आपको पता चलेगा यूनिवर्सिटी के 2022 के प्रोस्पेक्टस से। और प्रोस्पेक्टस के लिए हमने यूनिवर्सिटी को मेल किया है और जब भी हमारे पास इस यूनिवर्सिटी का प्रोस्पेक्टस आता है हम उसको रिव्यू करेंगे, उसके बारे में सारे कोर्सेज को आपको बताएंगे, कौन-कौन से नए कोर्सेज आए हैं, कौन से अप्रूवल्स नए आए हैं या कौन से अप्रूवल्स अब यूनिवर्सिटी के पास नहीं है। यूनिवर्सिटी के पास कई सारे कोर्सेज चलते हैं। जैसे नॉर्मल अगर हम कोर्सेज की बात करें क्या क्या यूनिवर्सिटी करवाती है, तो नॉर्मली मैं आपको बता दूं कि बीडीएस भी यूनिवर्सिटी के पास है, हालांकि बीएमएस भी करवाती है, पीएचडी जैसे सभी यूनिवर्सिटी करवा सकती हैं जो यूजीसी रिकॉग्नाइज्ड है, वैसे ही ये university भी करवाती है। सभी कोर्सेज, जितने भी course certificate, diploma, UG, PG, जितने भी कोर्सेज हैं ये university भी करवाती है। हालांकि university के पास एक पार्ट टाइम टाइप का कोर्स चलता है, काफ़ी सारे कोर्सेज उसके अंदर हैं जिसमें एलएलएम भी पार्ट टाइम को ये लोग क्लेम करते हैं। आप कहेंगे उस पर डिटेल में वीडियो बनाने के लिए हम उन कोर्सेज को भी लेकर university के लिए आएंगे। साथ में ही university में जब आप जाते हैं, विजिट करते हैं या वेबसाइट भी विजिट करते हैं, तो यहाँ पर डिस्टेंस एजुकेशन का भी जिक्र है। डिस्टेंस एजुकेशन में क्या क्या कोर्सेज है, इंडिविजुअल हम वीडियो लेकर आएंगे डिस्टेंस पर, उस पर आपको बताएंगे। अप्रूवल्स की अगर हम जहां तक बात करें, जैसे मैंने कोर्सेज आपको एक नॉर्मल एक आइडिया दिया, काफ़ी सारे कोर्सेज चलते हैं, आयुर्वेदा के कोर्सेज भी चलते हैं, डेंटिस्ट्री बोल रही है university कोर्स करवाते हैं, डिज़ाइन में, एजुकेशन, इंजीनियरिंग, लॉ, फार्मास्यूटिकल, ऐसे कई सारे कोर्सेज university करवाती है। किसी भी university को, जो यूनिवर्सिटीज यूजीसी से अप्रूव्ड है, यूजीसी लिस्टेड है, यूजीसी की वेबसाइट पर university का नाम है, तो university बिल्कुल रिकॉग्नाइज होती है। वहां आपको घबराने की जरूरत नहीं या फिर university फेक है ये सोचने की जरूरत नहीं है। बाकी तो university की डिटेल्स के लिए आपने किसी कोर्स में एडमिशन लिया, अब हो सकता है वो काउंसिल कोर्स हो, मान लीजिए आप एलएलबी करना चाहते हैं या बीएड करना चाहते हैं, बीएड के लिए एनसीटीई का अप्रूवल देखना जरूरी है, सिर्फ यूजीसी से काम नहीं चलेगा। University के अप्रूवल्स की बात करें तो अप्रूवल्स में जो एक शॉर्ट रिव्यू में जो अप्रूवल्स कुछ सामने निकल के आते हैं, जैसे कि यूजीसी है, नेक एक्रेडिटेशन है, डेंटिस्ट्री मतलब बीडीएस university करवाती है तो डेंटल काउंसिल से university अप्रूव्ड है, साथ में आयुर्वेदा कोर्स जैसे बीएएमएस करवाती है, आयुष का अप्रूवल चाहिए होता है इसके अंदर, साथ में university एलएलबी करवाती है तो बीसीआई होना चाहिए, फार्मास्यूटिकल करवाती है तो PCI pharma council of India होना चाहिए, साथ में university अगर बीएड करवाती है तो एनसीटीई होना चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स अलग अलग तरह कमेंट करते हैं हमारी वीडियोस पे जाकर और बोलते हैं कि सर university में एडमिशन लिया, एग्जाम्स बहुत डिले है, रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हो रहा है। दोस्तों university के बारे में ना पहले आपको जान लेना चाहिए जब किसी university में आप एडमिशन लेते हैं। और मैं सभी को बोलता हूं university को विजिट भी जरूर करना चाहिए। आप विजिट नहीं कर रहे हैं तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। DESH BHAGAT UNIVERSITY, जो university बोलती है Mandi Gobindgarh डिस्ट्रिक्ट में university है ये, फतेहगढ़ साहिब पंजाब, यहाँ पर university स्थित है। आप अगर university आप जाना चाहें आप जाएं, university जाकर देखें, university के कैंपस को जाके विजिट करें, जाके वहाँ के स्टाफ से जाकर मिलें, तभी एडमिशन लें, अपने विवेक से काम लें, सिर्फ लुभावने एडवर्टीजमेंट्स पर एडमिशन बिल्कुल ना लें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप बहुत बड़ी गलती कर सकते हैं। दोस्तों आपके दिल में कोई भी किसी तरह के डाउट्स हैं, सवाल हैं DESH BHAGAT UNIVERSITY के लिए, आप कमेंट बॉक्स में अपने सवाल पूछें, हम आपको रिप्लाई जरूर करेंगे। और अच्छा लगा हो आज का हमारा वीडियो, अपने दोस्तों, परिजन, परिवार में हमारी वीडियो को शेयर करें ताकि वो भी हर तरह की जो हम एजुकेशनल अपडेट्स लेकर आते हैं वो उन तक पहुंच सके। सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की एजुकेशनल वीडियोस हम आप तक पहुंचा सकें सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारी इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।